और दोस्तों टीचर सिन में आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे अन्नाई उनिवर्सिटी जो एक स्टेट कमेंड उनिवर्सिटी है और यहाँ एक हुज भैकेंड से निकला है आसिस्ट और प्रोफेसर, आसोसेट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पूजिशन पे तो चलि कर लिजिए फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो यह आप देख सकतो यह है अन्नाई उनिवर्सिटी का ओफिसियल जो रिकूट्मेंट पेज जहां आपको मिल जाएगा रिकूट्मेंट रिलेटेड सारे के सारे इंफरमेशन और यह जो अन्नाई उनिवर्सिटी है यह तमिल नाडू का नंबर उन इंजिनेरिंग कॉलेज है और यह चन्नाई में लोकेट है तो आप यहां देख सकते में मेंशन किया गया है अन्नाई उनिवर्सिटी चन्नाई फैकल्टी रिकूट्मेंट पोटल तो मैं इसको और थो फास्ट देखें यहां मेंशन किया गए है, notification number, यहां notification दिया गया है, the name of the post, post के बारे में बताया गया है, then pay scale, 7th pay scale के हिजाब से यहां आपको salary मिलेगा, department wise, आप चाहो तो इसको download करके देख सकते हैं, हम इसको details में देखेंगे, assistant professor, associate professor and professor, इस प्रकार का कुछ चाहओ तो यहां से डाउनलोड करके भी डाइड रिएक्ट आप इसको देख सकते हो अपलाई कैसे करना है अपलाई की देखिये यहां लॉग इन का अप्षन दिया गया है आप यहां आपका जो खुद का एक आईडी क्रियेट करके न्यू रेजिस्ट्र में आप आपका आईडी क्रियेट करके आप यहां अपलाई कर सकते हो बहुत इजी है यहां अपलाई करने के लिए और यदि किसी प्रकार का क्वेरी है देखें यहां email id दिया गया है फोन नंबर दिया गया है आप इनको direct contact कर सकते हो तो आपलाई करने का तरीका यहीं दिया गया है नाव इसका जो detailed advertisement है यह आपका notification आप यहां देख चाकते हो तो हम इसी को ही open कर लेते हैं तो यह है इसका detail notification मैं इसको एगें फिर से zoom कर लेता हूं तो यह दिखें मेंशन किया गया है अन्ना यूनिवर्सिटी चन्नाई notification नंबर यह मेंशन किया गया है और अन्ना यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे actually colleges आता है जैसे कि college of engineering गिंडी campus अलगपा college of technology campus देन अन्ना इस प्रकार का यहां departments है या colleges है तो direct हम चलते है इसका advertisement पे तो यहां देखें मेंशन किया गया है direct recruitment for the post of assistant professor, associate professor और प्रफेशर और यह जो सारे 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 जो रेक्रूडमेंट है सारे सारे जो भैकेंस है यह सारे से direct position इसका मतलब permanent position के लिए तो यह जो notification आया था यह 13.10.2020 को आया था और इसका जो application शुरू हुआ है यह 13.10.2020 से ही शुरू हो चुका है ठीक है और इसका last date क्या है online apply करने का 3.11.2020 आप चाहो तो इसको देख सकते हो और hard copy भेजने का जो आपको last date है यह है 10.11.2020 आप चाहो तो इसका skin shot भी आप ले सकत हो ठीक है then अभी हम देखेंगे इसका जो department wise क्या क्या भैकेंसी है आप यहां देख सकते हो assistant professor, associate professor and professor का भैकेंसी के बार में यहां mention क्या गया है then number 4 में देखें यहां mention क्या गया है कि methodology for calculated academic research score आज presented in table A faculty members of the faculty of science and humanities तो इसको देख सकते हो तो assistant professor देखें कौन कौन सा department में कितने कितने vacancy है यहां department का जो center code दिया गया है बीच में आप देख सकते हो कौन कौन सा department कितने vacancy है और यह जो roster में आपको जो mention क्या गया है कौन कौन सा category के लिए क्या-क्या vacancy है first देखिए aerospace engineering में यह एक vacancy है आप यहां से देख लेना roster ठीक है then automobile engineering में एक vacancy है chemical engineering में एक vacancy है civil engineering में एक vacancy है computer science computer center में एक vacancy है electronics and communication engineering में तिन vacancy है then architecture में एक vacancy है then town planning में एक vacancy है तो आपने देख लिया होगा कितने सारे vacancy है यहां ठीक है और बाके roster आप यहां देख सकते हो कौन-कौन सा category के लिए कितना vacancy है then यहां देखिए physics में एगन तीन vacancy है then minimum qualification क्या है यहां mention क्या गया है right side में आप पुरा देख सकते हो minimum qualification minimum qualification में आपको बता देता हूँ कम से कम आपका master's degree होना चाहिए ठीक है और जो engineering का जो subject है इसमें ज्यादा से ज्यादा 60 से 70% और जो general subject है इसमें 55% होना चाहिए उसके साथ PhD चाहिए यहां देखे mention क्या गया है master's degree तो होना चाहिए 70% से ज्यादा होना चाहिए और उसके साथ साथ PhD इस प्रकार का mention क्या गया है सब्जेक्ट्वाइज कुरा यहां mention किया गया है ठीक है टाउन प्लानिंग हीमानेटिज और साइन्स जने जनेरल इन्फरमेशन कुछ mention किया गया है यह सारे सारे चीज आप यहां पर सकते हो और एक चीज देखे यहां मेंशन किया गया है अप्लाई करने के लिए जो अप्लिकेशन फी है जो कैटेगरी है SCST and SCST candidate के लिए यह रखा गया है 400 रूपया और जो 1000 रूपीज यहां रखा गया है जेनरल कैटेगरी के लिए तो आप यहां से देख सकते हो online apply करने के बाद जो hard copy आपको भेजना है यह है इसका address इसी address में आपको भेजना है register आना युनिवर्सिटी चन्नाई 600 025 और आप जब भेजोगे उस application के उपर आपको यह चीज मेंशन करना पड़ेगा मतलग envelope के उपर ठीक है इसी भी प्रकार का query है यहां देख इमेल आइडी दिया गया है इसी इमेल आइडी पर आप contact कर सकते हो मैं basic चीज आपको बदा रहा हूँ experience के यहां experience की इतना जरूरत नहीं है then आप recruitment आना युनिवर्सिटी mentioned किया गया है then important instruction for the post of assistant professor आप थोड़ा सा इसको देख लेना बाकिया आप यहां देख सकते हो अब्रिवेशन यहां कुछ mention किया गया है जो short form में उपर mention किया गया है तो इसको यहां explain किया गया है आप यहां से देख सकते हो then associate professor का vacancy आप यहां देख सकते हो अटो मोबाइल इंजिनेरी में एक vacancy है बाकि रोस्टेर यहां से देख लेना mechanical engineering एक then printing technology एक production technology एक textile technology एक mathematics में तीन अब्रिवेशन यहां से mention किया गया है बाकि educational qualification आप यहां से देख लेना ठीक है ठीक इसी प्रकार मैं आपको direct ले चलता हूं प्रोफेसर का vacancy के लिए तो यहां देख प्रोफेसर र का vacancy है आप अटो मोबाय इंजिनेरी में एक vacancy है सिबील इंजिनेरी एक vacancy है computer technology में दो vacancy है computer science और इंजिनेरी में दो vacancy है इलेक्ट्रिकल और इलोक्रोनिक्स में एक वैकेंसी है इंडस्ट्रियाल इंजिनेरिंग में एक वैकेंसी है इंफर्मेशन टेकनोलोजी में एक वैकेंसी है मेकानिकल इंजिनेरिंग में एक वैकेंसी है प्रिंटिंग टेकनोलोजी में एक वैकेंसी है बागे selection procedure यहां देखें, mention किया गया है, आप calculate कैसे करोगा, आपका जो research score है, जो भी है, faculty members का, तो आप यहां देख सकते हो, इसका कितने कितने point देना है आपको, पूरा चीज यहां mention किया गया है, बागे teaching experience जिनका है, teaching experience का जो format है, यहां दिया गया है, आप यहां से देख सकते हो, नहीं तो वहां जो मैंने पहली भी आपको discuss किया था, वहां भी आप download कर सकते हो, सारक सारी चीज आपको यहां मिल जाएगा, ठीके, then यह तो गया detail notification, इसके अलावा देखें, हमने रोश्टे specialization mention किया गया है, assistant professor, associate professor and professor के लिए, यह ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, आप इसको download करके देख लेना, तो यह था इसका details और बागे आपको यहां apply करने के लिए, यहां link दिया गया है, ठीक है, date time भी यहां mention किया गया है, 3.11 इसका last date है, online filling करने के लिए, and hard copy भेजने के 10.11 last date है, तो इसका जो link है मैं दे दूँगा description में, आप एक बार देख लिजिए, यदि आप interested हो, तो आप यहां apply कर सकते हो, तो यह था इसका details, thank you, all the best.